चलिए बच्चों आगे चलते हैं और अगला सवाल देखते हैं। तो ये रहा आपका Question number 7। देखो इसमें क्या दिया है कि represent the union of two sets by Venn diagram for each of the following, यानी कि यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो दो दो सेट्स दिए गए हैं, ठीक है। अब इन्हें हमें क्या करना है बच्चों, मतलब इनका यूनियन जो है उसको रिप्रेजेंट करना है किसकी मदद से, तो वेन डायग्राम की मदद से। तो चलिए देखते हैं इसका आंसर। यहाँ पर दो सेट्स हैं, पहला तो है आपका ए और दूसरा है बी, ठीक है बच्चों। तो आपका डायग्राम कैसा बनेगा पहले तो आपको इसे समझना पड़ेगा। तो देखिए इसमें कुछ भी कॉमन है क्या, अगर कुछ कॉमन रहेगा ना तो आपका जो मतलब जो भी आपका सेट है बच्चों वो इस तरीके से बनेगा, यानी इंटरसेक्शन वाला, ठीक है ना। तो यहाँ पे देखो 4 और इसमें भी 4, यानी कि कॉमन एलिमेंट आ गया, मतलब हमारा जो, अ, फिगर है वो कुछ ऐसे बनेगा। तो देखो ये हो जाएगा आपका सेट ए और ये हो जाएगा बच्चों सेट बी, ठीक है। चलो ये हो गया ए और ये हो गया सेट बी। अभी हम क्या करने वाले हैं, तो इंटरसेक्शन वाला हिस्सा कौन सा है बच्चों, ये है ना इंटरसेक्शन वाला पार्ट। तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे कौन सा एलिमेंट लिखेंगे, 4, क्योंकि जो 4 है ना वो दोनों में आ रहा है, ठीक है। इसके अलावा सेट ए के अंदर कौन कौन से एलिमेंट्स आएंगे, तो 3, 5, 7 और ये 4। तो देखो यहाँ पे मैंने लिखा 3, 4 तो पहले से ही है, यहाँ पे 5 आ जाएगा और इधर आ जाएगा 7, ठीक है। फिर सेट बी के अंदर कौन कौन से एलिमेंट्स आएंगे, तो 1, 4, 8। तो यहाँ पर मैंने लिखा 1, 4 तो पहले से ही है और यहाँ पे हमने 8 लिख दिया, ठीक है। समझ गए ना अच्छे से। चलो अभी दूसरा वाला सवाल देख लो बच्चों। तो यहाँ पे फिर से आपको दो सेट्स दिए गए हैं, इसका आंसर क्या होगा, पहले तो आप देखिए कुछ कॉमन है क्या। तो देखो बच्चों यहाँ पे कुछ कॉमन है, ध्यान से देखो, बी इधर भी है और इधर भी है। इसके अलावा ई जो है बच्चों वो यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है, है ना, और कुछ इसमें कॉमन है नहीं। तो चलो देखो हमारा डायग्राम कुछ ऐसा बनेगा, ये हो गया आपका सेट पी और ये हो गया बच्चों सेट क्यू, ठीक है। तो सेट पी के अंदर कौन-कौन से एलिमेंट्स आएंगे, पहले तो जो इंटरसेक्शन वाले एलिमेंट्स है ना, मतलब जो दोनों में आ रहे हैं उन्हें हम लिख लेते हैं। तो क्या-क्या लिखेंगे, बी और ई। तो यहाँ पर मैंने लिख दिया बी और ये ई, ठीक है। अभी जो आपका सेट पी है ये है सेट पी और ये है सेट क्यू, ठीक है। इसके अंदर कौन-कौन से एलिमेंट्स हैं देख लो, ए बी सी। तो यहाँ पर मैंने लिखा ए और बी तो पहले से ही है, यानी दोबारा से लिखने की जरूरत नहीं है। उसके बाद क्या है बच्चों, सी। तो यहाँ पे हमने लिख दिया सी, फिर ई तो हमने ऑलरेडी लिखा है और यहाँ पे एफ, ठीक। इधर क्या आएगा, तो देखो बच्चों एल यहाँ पे लिख दिया, फिर एम आएगा, फिर एन, उसके बाद ई और बी। तो देखो ई और बी तो हमने ऑलरेडी लिखा है ना, तो बस इतना ही यहाँ पे आएगा एल एम एन, ठीक है। तो आप लोग अच्छे से फिगर बनाइएगा, बार-बार बोल रही हूँ कि जब भी आप लोग डायग्राम बनाते हैं ना बच्चों तो फ्री हैंड आपको बिल्कुल भी नहीं बनाना है, प्रॉपरली राउंडर का यूज़ करना है, समझे। मैं ऐसे ही फ्री हैंड बना रही हूँ, लेकिन आप लोग ऐसे मत बनाइएगा, ओके। मेरा डायग्राम कुछ ज़्यादा ही बेकार बन गया है ना, फिर से बना दूँ।
पी और ये क्यू, ठीक है। क्या क्या था, तो बी और ई कॉमन था ना, फिर इसके अंदर ए बी तो पहले से लिखा, सी और यहाँ पे एफ, फिर इसमें एल एम एन और ई और बी तो पहले से ही है, ठीक है। तो देख सकते हो। अभी चलो हम लोग तीसरा वाला क्वेश्चन देख लेते हैं। तो यहाँ पे इसका आंसर क्या होगा, देखो पहले तो आपको क्या करना पड़ेगा, ये जो दोनों सेट्स दिए गए ना बच्चों, इन्हें आपको लिस्टिंग मेथड में लिखना होगा, तभी तो आपको पता चलेगा ना कि ये दोनों सेट्स में कौन कौन से एलिमेंट्स आ रहे हैं, ठीक है। तो पहले हम इसको लिस्टिंग मेथड से आ, मतलब रिप्रेजेंट कर देते हैं। तो देखो बच्चों क्या लिखा है यहाँ पे कि x is the set of all x such that x is a prime number between 80 and 100, यानी कि 80 और 100 के बीच के जो भी आपके प्राइम नंबर्स हैं ना वो सारे इस सेट के अंदर आ जाएंगे, ठीक है। तो प्राइम नंबर मतलब वो नंबर जिसके पास दो ही फैक्टर्स होते हैं, एक तो वन, दूसरा वो नंबर खुद। तो बताइए बच्चों कौन कौन से ऐसे नंबर्स हो जाएंगे जो प्राइम नंबर होंगे इन दोनों के बीच में। तो अगर मैं इसके आगे जाऊँ तो बच्चों क्या आएगा, 81, 81 प्राइम नंबर नहीं हो सकता, फिर 82 भी नहीं हो सकता, 83 हो सकता है क्या बच्चों, एक बार चेक करो, 83 को क्या हम लोग किसी नंबर से कैंसिल कर सकते हैं, सोचिए। तो टू ले लो, टू से तो ये नहीं जाने वाला, थ्री से जाएगा क्या लगता है आपको, तो थ्री से भी नहीं जाएगा, इसके अलावा चार से भी नहीं जाने वाला, मतलब ये जो है ना ये प्राइम नंबर है, ठीक है बच्चों। अब इसके आगे अगर आप बढ़ेंगे तो 84, 84 प्राइम नंबर नहीं होता, फिर 85 भी नहीं होता, 86 ये भी नहीं, 87, 87 होता है कि नहीं, 87, ठीक है, 87 शायद से एक बार चेक करते हैं, तो 87 प्राइम नंबर नहीं होता बच्चों, ओके, इसके ना दो से ज़्यादा फैक्टर्स होते हैं। फिर 87 के बाद 88, 89, मुझे लगता है ये प्राइम नंबर होता है पक्का, चलो 89 को लिख लेते हैं, है ना, ये प्राइम नंबर होता ही है क्योंकि ये किसी से नहीं कटने वाला। फिर इसके आगे अगर मैं जाऊँ तो 90, 90 आएगा, 91 ये भी प्राइम नंबर नहीं है, 92, 93, 93 प्राइम नंबर है, 93 प्राइम नंबर, सोचिए, हम्म, 93 भी प्राइम नंबर नहीं है क्योंकि इसको हम लोग थ्री से कैंसिल कर सकते हैं ना, थ्री थ्री सा नाइन, थ्री वन सा थ्री, ठीक है, इसके अलावा वन हो जाएगा, 93 इसका फैक्टर हो जाएगा, ओके। तो 93 भी प्राइम नंबर नहीं है, 94 पे चलो ये भी नहीं हो सकता, 95, 96, 97 हो सकता है बच्चों, 97 प्राइम नंबर है क्योंकि आप इसको कैंसिल करके देख लो नहीं होने वाला। फिर अगर आप इसके आगे जाएंगे तो क्या आएगा, 98, वो प्राइम नंबर नहीं है, 99 भी प्राइम नंबर नहीं है, और उसके बाद से आ गया 100। बस हमें इतना ही देखना था, इसके आगे नहीं जाना था, ओके। तो हमने ये सारे नंबर्स यहाँ पे लिख दिए। उसके बाद से अभी सेट वाई ले लेंगे, तो यहाँ पे क्या लिखा है कि y is the set of all y such that y is an odd number between 90 and 100, यानी कि अभी 90 और 100 के बीच में जो भी हमारे ऑड नंबर्स है ना वो हमें इधर लिखने हैं। तो ऑड नंबर मतलब क्या होता है, वो नंबर जो टू से डिवाइड ना हो सके। तो चलो देखते हैं, 90 से आगे बढ़ेंगे तो 91 आपका ऑड नंबर है, 93, 95, 97, नाइन्टी नाइन, ठीक है। ये सभी क्या है बच्चों, ऑड नंबर्स हैं, ओके। चलिए अभी हम लोग डायग्राम की मदद से दिखा देते हैं, मतलब वेन डायग्राम की मदद से। तो बना लीजिए सर्कल, ये हो गया पहला सर्कल, ये हो गया दूसरा, ठीक है। ये है सेट एक्स और ये है बच्चों वाई, ठीक है। इसमें देखिए कुछ कॉमन है क्या, तो यहाँ पे देखो कुछ भी कॉमन नहीं दिख रहा, 83 नहीं, 89 भी नहीं बच्चों, देखो 97 है, है ना, कॉमन जो दोनों में है, तो हम इधर 97 लिख देंगे। बाकी सेट एक्स के अंदर कौन कौन से एलिमेंट आ रहे हैं, 83 और 89, ओके। फिर जो आपका सेट वाई है इसके अंदर कौन कौन से एलिमेंट्स आ रहे हैं, तो 91, 93, फिर यहाँ पे आएगा बच्चों 95, ठीक है। देखो यहाँ पे आ जाएगा 95, फिर 97 और यहाँ पे आ गया 99, ओके। तो आप लोग देख सकते हो यहाँ पर हमने ये वाला क्वेश्चन भी कंप्लीट कर लिया, बस ऐसे ही करना था। और डायग्राम कैसे बनाना है, राउंडर का यूज़ करो, ऐसे फ्री हैंड मत बनाना। यहाँ पर देखिएगा बच्चों, ये है आपका क्वेश्चन नंबर एट। तो इसमें हमें क्या बताना है, तो सबसेट रिलेशन बताना है दिए गए सेट्स में, ठीक है। तो कैसे बताएँगे, चलिए सबसे पहले हम समझते हैं कि कौन-कौन से सेट यहाँ पे दिए गए हैं। तो पहला देखो बच्चों क्या है, सेट ऑफ ऑल क्वाड्रिलेटरल्स, मतलब इसको हमने एक्स से डिनोट किया है। ये जो सेट एक्स है ये क्या है, सेट ऑफ ऑल क्वाड्रिलेटरल्स। फिर उसके बाद क्या है बच्चों, रोम्बस का सेट, फिर पैरेललोग्राम्स का सेट, उसके बाद से स्क्वायर के सेट को एस से डिनोट किया है, और ये जो रेक्टेंगल है इसके सेट को वी से डिनोट किया गया है, ठीक है बच्चों। तो इसको मतलब इसको समझने के लिए हमें क्या करना होगा, इस तरीके से फिगर हम लोगों ने बना लिया है, आप लोग देख सकते हैं। मैं आपको समझाती हूँ, चिंता ना करो। वैसे आपको ना एक्चुअल में बनाना नहीं है, बस आपको समझाने के लिए मैंने ये सारे फिगर्स बनाए हुए हैं, ठीक है। तो ये जो आपके सामने है ना, ये क्या है बच्चों, क्वाड्रिलेटरल है, है ना। और क्वाड्रिलेटरल में क्या होता है, चार साइड्स होते हैं, आप जानते ही हैं, ठीक है। और क्वाड्रिलेटरल के सेट को देखो, ये एक्स से डिनोट किया गया है। फिर उसके बाद अगर मैं बात करूँ रोम्बस की, तो रोम्बस की प्रॉपर्टी क्या होती है बच्चों, आप लोगों ने सीखा है ना। देखो रोम्बस में क्या होता है ना, इसके जो साइड्स है ना, सभी के सभी साइड्स क्या होते हैं बच्चों, कॉन्ग्रुएंट होते हैं। हर एक साइड क्या होता है, कॉन्ग्रुएंट होता है। इसके अलावा जो इसके डायगोनल्स है ना, वो क्या होते हैं, perpendicular bisector of each other. मतलब यहाँ पे जहाँ पे वो दोनों इंटरसेक्ट करते हैं ना, उधर 90 डिग्री का एंगल बनता है, और यहाँ से यहाँ तक और यहाँ से यहाँ तक, मतलब देखो मैंने क्या बोला, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर, यानी परपेंडिकुलर भी होता है, बाइसेक्टर भी होता है। यानी कि ये पॉइंट ने क्या किया, ये जो इसके डायगोनल्स थे ना, उसको टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर दिया। मतलब यहाँ से यहाँ तक जितना होगा उतना ही ये भी होगा, फिर यहाँ से यहाँ तक जितना होगा उतना ही ये भी होगा, ठीक है।
तो इसको हम वाई से डिनोट कर देते हैं। फिर उसके बाद क्या है बच्चों, ये आ, मतलब ये कौन सा फिगर है, तो ये है आपका स्क्वायर, तो एस फॉर स्क्वायर, ठीक है। स्क्वायर की प्रॉपर्टी क्या होती है, इसके सभी जो साइड्स हैं वो कॉन्ग्रुएंट होते हैं। इसके अलावा जो इसके एंगल्स है बच्चों वो होते हैं 90 डिग्री के, है ना। फिर उसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं, ये कौन सा फिगर है, रेक्टेंगल है, है ना, जिसको हम वी से डिनोट करते हैं। और रेक्टेंगल की प्रॉपर्टी क्या होती है, इसके जो अपोजिट साइड्स होते हैं वो कॉन्ग्रुएंट होते हैं, ठीक है। देखो यहाँ पे ये वाला साइड, ये वाला साइड, फिर ये वाला और ये वाला, ये दोनों आपस में क्या हो जाएंगे, कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे। इसके अलावा इसकी दूसरी प्रॉपर्टी क्या होती है कि इसके सभी एंगल्स होते हैं 90 डिग्री के, ओके। अब ये जो लास्ट वाला फिगर है ना बच्चों, ये क्या है, पैरेललोग्राम। पैरेललोग्राम की प्रॉपर्टी क्या होती है कि जो इसके अपोजिट साइड्स होते हैं वो क्या होते हैं, एक दूसरे के पैरेलल होते हैं। जैसे कि ये वाला जो साइड है ना, ये पैरेलल होगा इसके और ये वाला साइड पैरेलल होगा इसके, ठीक है बच्चों। तो ये सारी प्रॉपर्टीज होती हैं। अभी हमें यहाँ पे क्या बताना था, सबसेट रिलेशन बताना था ना, तो बता देंगे, चिंता ना करो, एकदम आसान है, आपको बताती हूँ। देखो देखो बच्चों, अगर मैं ये रोम्बस की बात करूँ तो रोम्बस जो है, क्या ये मतलब रोम्बस ये क्वाड्रिलेटरल हो सकता है कि नहीं, क्योंकि देखो क्वाड्रिलेटरल में भी चार साइड्स होते हैं और रोम्बस में भी चार साइड्स होते हैं। वैसे ही स्क्वायर में भी चार साइड्स होते हैं, फिर रेक्टेंगल में भी चार साइड होते हैं। इसके अलावा जो आपका पैरेललोग्राम होता है उसमें भी चार साइड होते हैं। मतलब ये सभी क्या हो सकते हैं बच्चों, ये जो चारों फिगर्स आपको दिखाई दे रहे हैं ये सभी क्वाड्रिलेटरल हो सकते हैं, क्योंकि क्वाड्रिलेटरल के लिए मतलब क्या होना चाहिए, आपका जो क्लोज फिगर है उसमें चार साइड्स होने चाहिए और सभी में चार साइड्स हैं, है ना। यानी हम इस तरीके से बोल सकते हैं कि ये जो y है ना, y is the subset of x, ठीक है, ध्यान से समझिएगा, y is the subset of x, ठीक है। वैसे ही ये जो s यानी कि स्क्वायर है, square is the subset of x। फिर ये क्या है, ये v for क्या था, रेक्टेंगल, तो v is the subset of x और लास्ट में पैरेललोग्राम ना, तो t is the subset of x, ठीक है बच्चों। चलो इतना काम तो हमने कर दिया। इसके अलावा आपको एक और बात बताना चाहती हूँ। देखो बच्चों, जैसे ये जो आपका स्क्वायर है इसमें क्या होता है, इसमें जो इसके अपोजिट साइड्स है ना बच्चों, वो क्या है, कॉन्ग्रुएंट है। आप लोग देख सकते हो अपोजिट साइड यहाँ पे कॉन्ग्रुएंट है कि नहीं। और ऐसा ही रेक्टेंगल में भी होता है, रेक्टेंगल में भी जो अपोजिट साइड्स होते हैं वो कॉन्ग्रुएंट होते हैं। इसके अलावा अगर मैं इसकी बात करूँ रोम्बस की, तो इसमें भी अपोजिट साइड क्या होते हैं बच्चों, कॉन्ग्रुएंट होते हैं। कहने का मतलब क्या है कि ये जो स्क्वायर है ना, ये सबसेट होगा किसका, तो स्क्वायर सबसेट होगा रेक्टेंगल का, ओके। उल्टा नहीं हो सकता, सीधा सीधा सुनो ध्यान से मैं क्या बोल रही हूँ। स्क्वायर जो है वो इसका सबसेट होगा और इसका भी सबसेट होगा, ठीक है। लेकिन इसका सबसेट होगा क्या, आपको क्या लगता है बच्चों, होगा कि नहीं होगा? तो ये जो स्क्वायर है ना, ये उसका भी सबसेट हो जाएगा। आप बोलेंगे कैसे, तो सुनो तो सही। देखो यहाँ पे क्या होता है, इसके जो अपोजिट साइड्स होते हैं, वो क्या होते हैं बच्चों? ये पैरेलल होते हैं तो स्क्वायर में भी ऐसा हो सकता है। इसके जो अपोजिट साइड्स है ना, वो पैरेलल हो सकते हैं। देखो, ये जो अपोजिट साइड्स है, क्या ये कहीं पर भी एक दूसरे को इंटरसेक्ट करेंगे, नहीं करेंगे ना? मतलब ये जो स्क्वायर है, ये इसका भी सबसेट होगा, इसका भी होगा और इसका भी होगा। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे? Square is the subset of Y मतलब rhombus and square is the subset of V यानी कि rectangle and square is the subset of T मतलब पैरेललोग्राम ओके इतनी बातें आपको क्लियर है? देखो बच्चों, ऐसा आप नहीं लिख सकते कि y is the subset of S ठीक है? ऐसे मत लिखिएगा सीधा सीधा लिखिएगा ओके अच्छा अभी और सोचना पड़ेगा, है ना? तो अब आपको क्या बताऊँ? देखो इसमें इसमें क्या रिलेशन हो सकता है? ये जो y है ना, यानी कि जो रोम्बस है ना, ये और क्या हो सकता है? तो यहाँ पर देखिएगा बच्चों, इसके जो अपोजिट साइड्स है, क्या ये पैरेलल हो सकते हैं? तो जी हाँ ये पैरेलल हो सकते हैं ना, क्योंकि इसके जो अपोजिट साइड्स हैं, वो कहीं पे भी एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं करेंगे, ठीक है? और पैरेललोग्राम में भी यही होता है, यानी हम ऐसे करके लिख सकते हैं कि ये जो y है ना, y is the subset of T, ठीक है? चलो, एक काम तो हमने कर दिया, अब बचता क्या है? तो देखो बच्चों हाँ इसको आप जरा देख लीजिए, रेक्टेंगल में भी ऐसा ही होगा, इसके जो अपोजिट साइड्स रहेंगे वो क्या रहेंगे? आ, मतलब पैरेलल ही रहेंगे इसके जैसा, ठीक है? तो हम क्या लिख सकते हैं, ये जो v है ना, v is the subset of T, बस इतना ही आप लोगों को करना है। देख सकते हो बच्चों, यहाँ पर हमने क्वेश्चन नंबर एट कंप्लीट कर लिया। देखो ये क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए जो इसकी प्रॉपर्टीज होती है ना, ये सारे फिगर्स की, वो आप लोग को पता होनी चाहिए, ठीक है? क्लास एट में आपने ऑलरेडी सीखा है और अब भी भूल चुके हो तो एक बार जाकर के रिविजन कर लेना, आपको याद आ जाएगा, ठीक है? तो इसको आप अच्छे से समझिएगा कैसे मैंने क्या क्या लिखा है, ठीक है? तो देख लीजिए इसको, और ये फिगर बनाने की ज़रूरत नहीं है, बस मैंने आपको समझाने के लिए बनाया है। बच्चों अभी हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर नाइन। तो देखो इसमें क्या दिया है कि if M is any set then write M union, ये क्या है, इसका मतलब क्या होता है बच्चों, नल सेट, और इसको हम लोग क्या कहते हैं, फाई कहते हैं, यानी कि पी एच आई, ठीक है, इस तरीके से इसको लिखा जाता है। तो हमें ये बात बतानी है और क्या बताना है, तो हमें ना इन दोनों का इंटरसेक्शन भी बताना है, ठीक है बच्चों। तो कैसे करेंगे, चलो हम लोग एक सेट अपने मन से मान लेते हैं। तो यहाँ पे हम लिखते हैं कि लेट जो सेट एम है ना, इसके अंदर आप कुछ भी एलिमेंट ले सकते हो अपनी मर्जी से। तो क्या लेना चाहिए हमको, चलो वन टू थ्री ले लेते हैं, ठीक है, ले लिया हमने। और फाइव की बात की जा रही है, यानी कि नल सेट, मतलब देखो five which is equal to क्या होगा बच्चों, ये नल सेट होगा, बराबर। तो हमें यहाँ पे क्या क्या बताना है, हमें बताना है एम यूनियन फाइव। देखो एम यूनियन नल सेट, तो क्या होगा बच्चों, एम यूनियन नल सेट में क्या आएगा, तो यहाँ पर अगर मैं बताऊं, जैसे यूनियन में हम लोग क्या करते हैं, सारे के सारे एलिमेंट्स को लिखते हैं ना। तो देखो ये सेट के अंदर कितने एलिमेंट्स हैं, वन टू थ्री, ये लीजिए हमने लिख दिया। ये सेट के अंदर कितने एलिमेंट्स हैं, कुछ भी नहीं है, तो आप कुछ भी मत लिखिएगा, बस इतना ही लिख करके छोड़ दो। तो देखो ये किसके इक्वल आया बच्चों, ध्यान से देख करके बताइए, ये एम के इक्वल आया ना, तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं कि therefore M union five which is equal to क्या आ गया, एम, है ना, क्योंकि देखो एम के अंदर जो एलिमेंट्स है सारे के सारे एलिमेंट्स यहाँ पे प्रेजेंट है, समझे। अभी नेक्स्ट हमें क्या बताना है, तो एम इंटरसेक्शन एन, तो यहाँ पे हम M intersection phi, okay, and M intersection phi. तो देखो बच्चों इन दोनों में कुछ कॉमन है क्या? इन दोनों में देख लीजिए कुछ भी कॉमन है तो कुछ भी कॉमन नहीं है, सही है ना। तो यहाँ पर क्या आएगा बच्चों, नल सेट, यानी कि ये फाई ही आएगा। तो हम इधर क्या लिखेंगे कि therefore M intersection phi which is equal to क्या हो गया, फाई। ओके, क्लियर है आपको? तो देख सकते हो क्वेश्चन नंबर नाइन यहाँ पर कंप्लीट हुआ। अभी हम नेक्स्ट किसकी बात करेंगे बच्चों, तो क्वेश्चन नंबर टेन की बात करेंगे। तो आप लोग देख सकते हो ये फिगर यहाँ पे दिया गया है, मतलब वेन डायग्राम यहाँ पे बताया गया है। ये है आपका सेट ए, ये है बी और ये पूरा यूनिवर्सल सेट है, है ना। तो इसे हमें देखना है और फिर हमें क्या-क्या बताना है, तो हमें यूनिवर्सल सेट बताना है, फिर ए बताना है, बी बताना है, ठीक है। ये सारी चीज़ें हमको फाइंड करनी है। तो चलो देखते हैं इसका आंसर। देखो इसका आंसर मैं यहाँ पे लिख रही हूँ बच्चों, ओके, एक एक करके हम लोग लिखेंगे। सबसे पहला क्या बताना था, यू बताना था ना। तो यूनिवर्सल सेट के अंदर जो भी एलिमेंट्स आएंगे उन्हें आप लिख दीजिए। तो यूनिवर्सल सेट में ये सारे के सारे एलिमेंट्स आ जाएंगे जितने भी आपको दिखाई दे रहे हैं सब के सब। तो चलो लिखना स्टार्ट करते हैं। एक दो तीन, फिर चार पाँच छः है क्या, पहले यहाँ तक लिख लेते हैं। एक दो तीन चार पाँच, ठीक है। छः कहीं पर है तो छः नहीं है, है ना। सात है, सात आठ नौ दस ग्यारह, ओके, सात आठ नौ दस और ये ग्यारह। चलो चेक करो बारह है क्या, बारह नहीं है, है ना, बारह तो है ही नहीं, तो यहाँ पे तेरह लिख देते हैं। और कोई एलिमेंट है, सारे के सारे हमने लिख लिए ना, एक दो तीन चार पाँच, फिर सात आठ नौ दस ग्यारह और ये तेरह, बारह और छः यहाँ पे नहीं है तो हमने नहीं लिखा, ठीक है। चलो अभी दूसरा वाला देख लेते हैं। तो नेक्स्ट हमें क्या बताना था, एन ऑफ, एन ऑफ नहीं, हमें ए बताना था। तो सेट ए के अंदर कौन कौन से एलिमेंट्स आएंगे बच्चों, ये तो बहुत सिंपल है। देखो ये रहा आपका सेट ए, बराबर, इसके अंदर जो भी एलिमेंट्स आपको दिखाई दे रहे हैं उन्हें आप इधर लाइन से लिख दो। तो क्या क्या आएगा, one two three five seven, चलो लिख देते हैं one two three five and ये रहा आपका सेवन, ठीक है। नेक्स्ट हमें क्या बताना है, बी, मतलब यहाँ पे थर्ड नंबर डालिए और लिखिए बी। इसके अंदर कौन कौन से एलिमेंट्स आएंगे, तो देखो यहाँ पे, अ, सेट बी के अंदर क्या क्या आएगा, one five eight nine ten, चलो लिख देते हैं one five eight nine ten, ठीक है। फिर नेक्स्ट हमें क्या बताना था, तो ए यूनियन बी। तो अभी इसके लिए हमें क्या करना होगा बच्चों, सिंपल सी बात है। देखो ए यूनियन बी मतलब क्या, इन दोनों सेट्स में जो भी एलिमेंट्स आए रहेंगे सबको यहाँ पे लाइए और लिख दीजिए। तो चलिए लिखना स्टार्ट करते हैं, एक दो तीन, और पहले लिखते हैं एक दो तीन, फिर चार इसमें नहीं है, ओके कोई बात नहीं, पाँच है, सात है, पाँच सात, फिर क्या है देखो आठ नौ दस, ठीक है ना। चाहते तो आप इन दोनों में से भी देख करके लिख सकते थे, एक दो तीन, फिर पाँच, फिर सात, उसके बाद आठ नौ दस, है ना, सब कुछ हमने लिख दिया। फिर नेक्स्ट हमें क्या बताना था, तो इंटरसेक्शन बताना था। यहाँ पे लिखेंगे ए इंटरसेक्शन बी, तो इंटरसेक्शन मतलब कॉमन। तो देखो बच्चों दोनों में कॉमन क्या है, वन एंड फाइव कॉमन है ना, तो यहाँ पे हम लिख देंगे वन कॉमा फाइव और इस तरीके से आपका ये क्वेश्चन नंबर टेन हो चुका है कंप्लीट। ओके क्लियर। अभी आ, ये लास्ट वाला क्वेश्चन देख लेते हैं बच्चों, यही लास्ट है ना, तो जी हाँ यही आपका अंतिम सवाल है। आ, इसमें क्या क्या दिया है, चलो यहाँ पे इसका सॉल्यूशन करते हैं। एन ऑफ ए है सेवन, एन ऑफ बी है आपका thirteen and N of A intersection B is four. Then we have to find N of A union B. तो ये तो कितना आसान है, चलो फॉर्मूला लगाओ यहाँ पर। We know that, हम जानते हैं, क्या जानते हैं कि N of A union B जो है ना ये किसके इक्वल होता है। तो देखो कैसे लिखने का, क्या बताया था मैंने आपको, एन के साथ ए ले लेना, मतलब पहले ए फिर प्लस, उसके बाद दूसरे नंबर पे क्या है बी, तो यहाँ पे लिखिएगा बी, ठीक है। फिर इसमें से माइनस करना है, किसको माइनस करना है, तो देखो यहाँ पे हमने यूनियन लिखा है ना, मतलब यहाँ पर क्या आएगा बच्चों, इंटरसेक्शन, ठीक है। दो ही तो होते हैं यूनियन और इंटरसेक्शन, अगर आपने इधर यूनियन लिखा तो इधर इंटरसेक्शन लिखना, ओके समझ गए। और देखो इस तरीके से फॉर्मूला कभी-कभी आपको मिल सकता है। देखो अगर मैं ये पूरे टर्म को इधर बुला लूँ, इसको उधर भेजूँ, तो क्या होगा बच्चों, ये इधर आने के बाद प्लस में हो जाएगा और ये उधर जाएगा तो माइनस में, यानी कि N of A intersection B which is equal to क्या हो जाएगा, N of A plus N of B minus N of A union B, ठीक है। चलो सारे वैल्यूज को इधर पुट करते हैं। एन ऑफ ए है आपका सेवन, एन ऑफ बी है बच्चों thirteen, N of A intersection B is four, तो सात और तेरह बीस, बीस माइनस चार यानी कि सोलह, ठीक है। तो N of A union B हमें कितना मिला बच्चों, सिक्सटीन मिला, बस काम खत्म, है ना। तो यहाँ पर आपका फाइनली ये जो problem set 1 है ये कंप्लीट हुआ है ना। पूरा चैप्टर हमने अच्छे से कंप्लीट कर लिया, सारे प्रैक्टिस सेट्स भी किए और प्रॉब्लम सेट भी कर लिया। तो अभी आपकी बारी है बच्चों पढ़ने की, अच्छे से पढ़ाई करते रहिए। Telegram चैनल को अगर आप लोगों ने ज्वाइन नहीं किया है तो वो भी कर लीजिएगा, ठीक है। और इंस्टाग्राम पे भी आप लोग फॉलो कर सकते हो, ओके। तो चलो बच्चों चलते हैं, अभी मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, ओके। Good bye everyone.